Hello friends, welcome back to my channel. Second part में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आपको glass painting को फ्रेम करना है। जैसे कि मैंने ये OHP sheet में बनाया था, आपने फर्स्ट पार्ट में देखा होगा कि किस तरीके से मैंने glass painting इसमें ड्रॉ करी है। अब इसको फ्रेम किस तरीके से करना है और किस तरीके से इसमें बैकग्राउंड लगाना चाहिए, कौन सा बैकग्राउंड लगाना चाहिए, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले जो बैकग्राउंड के लिए हम यूज़ करते हैं, ये आ जाती है, देखिए ग्लिटर शीट आ जाती है, जिसका साइज़ आ जाता है ट्वेंटी इंटू थर्टी सेंटीमीटर। ये A4 size में स्पार्कल सीट होती है, देखिए ग्लिटर सीट्स होती हैं। ये स्टिकर वाली होती हैं जिसमें आप स्टिकर लगा सकते हैं, लेकिन आपको स्टिकर की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ आपको बैकग्राउंड आप इसको इसमें glass painting में यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही में एक आ जाती है आपकी फोम ग्लिटर सीट्स। ये स्टिकर नहीं होती हैं, ये फोम वाली होती हैं, जिनको आपको अलग अलग कलर्स आपको अवेलेबल होते हैं इसमें पैकेट में। वैसे ही इन्हीं स्टिकर्स वाले में अलग अलग कलर्स अवेलेबल होते हैं। तो इसी के ही बैकग्राउंड आपको इसमें बैक साइड में लगाने हैं glass painting में, जो आपकी पेंटिंग को काफ़ी ज़्यादा सुंदर और पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर बनाएगी। तो उसमें वो सिर्फ आपके ये ग्लिटर शीट्स का ही बैकग्राउंड लगाना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें कौन सा बैकग्राउंड ज़्यादा बेटर रहेगा। तो सबसे पहले इसके पीछे जो मैंने एक स्टिकर लगाया था उसको रिमूव कर लेते हैं। यहाँ से जैसे मैंने देखिए चारों तरफ से टेप लगाया था उसको मैं हटा देता हूँ। तो अब मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से पेंटिंग आ गई है। और इस तरफ हमने वर्क किया था, यहाँ पे glass Colours को फिल किया था। तो देखिए जब भी glass Colours आप बनाएं तो उसको चाहें तो आप अगर वर्क अगर आपका ज़्यादा फाइन है तो आप उसको फ्रंट पे रख सकते हैं। वैसे ज़्यादातर क्या होता है, इस glass Colours को फ्लिप करके इस तरीके से फ्रेमिंग की जाती है, जिससे आपका जितना भी थ्री डी वर्क है, जितना भी लाइनर वर्क है, वो ज़्यादा क्लियर दिखे और आपका कलर भी अच्छा दिखे। तो इस तरीके से फ्लिप करके हमेशा फ्रेम किया जाता है। तो अब हमें इसमें चेक करना है कि कौन सा बैकग्राउंड इसके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा, जिससे हमारी पेंटिंग ज़्यादा हाईलाइट हो और ज़्यादा बेटर दिखे। तो मैं ले लेता हूँ सबसे पहले सिल्वर, जो ये फोम में आती है, देखिए फोम ग्लिटर शीट होती हैं। मैं इसका आपको एक बार दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इसका लुक आ रहा है। ये देखिए कुछ इस तरीके का आपका ये लुक आ गया है। इस तरीके से आप फ्रेम कर सकते हैं अगर आपका ये बैकग्राउंड ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। लेकिन मैं अभी और ट्राई करूँगा कि कौन सा बैकग्राउंड इसमें ज़्यादा बेस्ट लगेगा। वैसे इस तरीके से देखिए सिल्वर बैकग्राउंड भी इसमें ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब मैं थोड़ा सा डार्क कलर का इसमें देख लेता हूँ कि किस तरीके से हमारी पेंटिंग अच्छी लग रही है। अब मैं ट्राई करता हूँ ब्राउन। ये देखिए इसमें पूरा जितना भी गोल्डन वर्क है एकदम से खिल के आ रहा है, हाईलाइट हो रहा है, लेकिन हमारे जो कलर्स हैं वो थोड़े से डल हो जा रहे हैं। तो अब मैं दूसरा कलर का यूज़ करता हूँ।
अब ले लेते हैं पिंक कलर। पिंक कलर हमारा ऑलरेडी है पेंटिंग में, तो ये देखिए ये तो इससे मैचिंग हो गया, लेकिन बाकी कलर्स आपके अच्छे हाईलाइट हो रहे हैं, लेकिन पिंक कलर उतना नहीं हो रहा है। लेकिन गोल्डन कलर जो हमने वर्क किया है वो भी बहुत अच्छा दिख रहा है, तो इसको बैकग्राउंड को भी हम हटा देते हैं। अब मैं ले लेता हूँ देखिए ब्राउन कलर। ये देखिए ब्राउन कलर में भी इसमें साइड से जितना भी हमारा वर्क है वो थोड़ा सा हाईलाइट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे कलर हमारा खिल के नहीं आ रहा है, तो इसको भी मैं चेंज कर देता हूँ। अब हम ले लेते हैं ग्रीन कलर। ये देखिए ग्रीन कलर भी काफ़ी प्यारा लग रहा है। इस तरीके से आप पेंटिंग बना सकते हैं, इसमें बैकग्राउंड लगा सकते हैं। लेकिन ग्रीन कलर के अलावा मैं एक कलर और ट्राई करना चाह रहा हूँ। इसमें हम ले लेते हैं blue colour, light blue colour है ये। ये देखिए कुछ इस तरीके की हमारी पेंटिंग बन के आई है। इसमें भी देखिए इतना हाईलाइट हो रहा है कलर, लेकिन इतना ज़्यादा बेस्ट नहीं लग रहा है यहाँ पे। तो मैं एक कलर और ले लेता हूँ जिसमें हम डार्क ब्लू का यूज़ करेंगे। अब मैं ले लेता हूँ डार्क ब्लू कलर, और ये देखिए इसमें हमारी पेंटिंग काफ़ी ज़्यादा फाइन दिख रही है। इसमें हमारे कलर्स हर तरफ से अच्छे दिख रहे हैं, और जो पिंक कलर है उसको भी कलर को थोड़ा सा अच्छा निखारा है। और इसमें आप इसको फ्रेमिंग करेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखेगी। बस इसमें आप देख लीजिए, जैसे मैंने लाइट ब्लू कलर लगाया तो लाइट ब्लू भी इसमें अच्छा लग रहा था, ये देखिए। और इससे ज़्यादा डार्क में ये जो हमने डार्क ब्लू का यूज़ किया है इसमें ज़्यादा हमारी पेंटिंग अच्छी दिख रही है। तो इस तरीके से आप बैकग्राउंड उसका चुन सकते हैं। अलग-अलग ग्लिटर में आप पहले ट्राई कर सकते हैं कौन सा ज़्यादा बेस्ट है, कौन सा अच्छा लग रहा है, कौन सा नहीं लग रहा है। इस तरीके से आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं, उसके बाद आप इसको फ्रेम कर सकते हैं। बस आप हमेशा ध्यान रखिए, जैसे आप OHP sheet में आप जब भी जितनी बार भी ये बनाते हैं glass painting, तो इसको हमेशा फ्लिप करके ही फ्रेम करें। हमेशा फ्लिप करके फ्रेम करें, ताकि जैसे गंदा भी होता है तो आप इस तरीके से इसको क्लीन कर सकते हैं एक तरफ से। और अगर हमारा जो ग्लास वर्क है ये ओपन रहेगा तो यहाँ पे थोड़ी सी डस्ट भी आ जाती है। लेकिन अगर कुछ वर्क ऐसे होते हैं उसमें अगर आप सेफ्टी रखें या वाटरप्रूफ अगर आप सॉल्वेंट कलर्स का यूज़ करते हैं कैमिल के, तो उसमें आप ओपन कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो लेकिन बेस्ट यही रहेगा कि आप उसको फ्लिप करके लगाएं और उसको फ्रेम करके रखें। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि इस तरीके की वीडियोस मैं लेके आता रहता हूं। अगर इससे जुड़ी कोई भी क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। Thank you for watching.